हलो गाईस। वेलकम् टू पूरी पढ़ाई। तो आज हम डखेंगे क狯ृождь , सबसे पहले हमें पता हो राषाओ मैं के पटाओने का हैं की यह का होता है। जिसली हम लिखने का तरीका है , जिस तरह हम लिख रहा है उसको कहती है , लिखने का तरीका तो html के लिखने का तरीका क्या होता है html जो लिखा जाता है वो tags में लिखा जाता है जो कि हमने पिछली वीडियो बताया था कि tag क्या होता है अभी हम देखते हैं कि कितने type की हमाई tags होते हैं जिसे कि हम html को लिखेंगे हमारे पास फैला होता है two-sided tag two-sided tag का मैं आपको example दू कि आप जैसे कि आपका लिखा हुआ है tag, attributes document, content और tag tag और tag जहां पर लिखा हुआ है महाँ पर हम tag लिखेंगे तो हमारे पास काफी सारे tags होते हैं उसकी जगे हम tag लिख सकते हैं just like मैं आपको example और जो हमारे attributes होता है just like यह आपका starting tag है उसके बाद आपका यह closing tag आता है और आपको starting और closing दोनों tag लगाना पड़ेगा इसके बाद आपका attributes आता है जिसमें कि आप property लिख सकते हैं just like आपने एक font लिखा है font की property दे सकते हैं कि आपका size जो है वो 20 pixel होना चाहिए या फिर 50 pixel होना चाहिए या फिर बहुत बड़ा होना चाहिए फिर बहुत चोटा होना चाहिए तो इस तरह के attributes आप दे सकते हैं और इसके बाद आपका आता है document content document content मतलब कि आप जो भी लिखना है और यहाँ पे लिखा हुआ है actual content appear in the web page optional होता है यह ठीक है properties भी optional होती है और actual content भी आप जो लिख रहा है वो भी optional लेता है आपको लिखना चाहिए तो लिख सकते हैं बड़ जनरली हम लिखते हैं ताकि web page पे दिखाई दे properties of text and optional यह दोनों field आपकी optional होती है ठीक है यह आपके two-sided text है तो आपका यह नीचे आपका example है h1 और h1 यह आपका starting और ending tag तो लगा रहा है starting और closing tag तो लगा रहा है और बीच में आपका document content जो भी आपको content appear करना है मतलब कि दिखाना है just like मैं आपको example देता हूँ ठीक है यह जो आपका लिखा हुआ है यह अपारा actual content है यह हमारा actual content है जो हम दिखा रहे है यह जो है पूरी पढ़ाई ठीक है उसके बाद हमने starting और ending में h1 h1 tag लगाया और हमारी काफी सारी tags होते हैं यह हम पढ़ेंगे videos में कि h1 tag क्या होता है h2 tag क्या होता है बट यह example है छोटा सा कि जिसे आपको पता चले कि two-sided tags किसे कहते है two-sided tags वो होते हैं जिसमें कि starting और closing tag दोनों क्यों होते हैं और आपका इसमें attributes जो होते हैं वो optional होते हैं document content भी optional होता है इसमें first example में attributes हमने नहीं दिखा है second में example लेता हूँ जिसमें कि आपका attributes दिख रहा होगा body bg color तो body भी एक आपका tag है और starting and ending में दौनों में body लगाए starting and closing tag उसके बद bg color लगाए bg color मतलब background color क्या होगा उसका red होगा ठीक है तो यह तो आपका two-sided tag एक हमारे पास होता है one-sided tag तो one-sided tag में क्या होता है simply एक tag होता है जिसको हम closing tag कहते है ठीक है closing tag के आपका example है जैसे break line tag है जो कि हम पढ़ेंगे videos में और horizontal line tag है तो यह दो तरह के आपके पास tag होता है two-sided tag और one-sided tag जिसकी मदद से हम पूरा html का website बनाते है पूरी website को design करते है ठीक है तो हम next videos में देखेंगे कि html की websites कैसे बनाई जाते है और html के text कैसे कैसे लिखे जाते है और क्या-क्या होते है so thank you guys your feedback is valuable for all so please comment, like and share with your friends thank you